Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे channel Shyna Goyal पर। So friends, we are going to continue our series of philosophy. So आज के सेशन में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ about the aims of education with reference to curriculum and pedagogy. तो इसको कंप्लीट देखिएगा, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी। देखो, जैसे I always say कि b.ed में आप कोई भी टॉपिक पढ़ना चाहते हो तो उसको पॉइंट्स के थ्रू पढ़ो। तो मैं आपके साथ पॉइंट्स डिस्कस करूँगी और जो बातें मैं आपको इसमें एक्सप्लेन करने वाली हूँ वो आप चाहे तो उसका शॉर्टकट लिख सकते हैं, या फिर अगर आपके माइंड में एज it is रहती है वो चीज़ तो आप उसको अपनी लैंग्वेज में एग्जाम में एक्सप्लेन करके आ सकते हैं। So friends, before I start with the session, अगर आप मेरे channel पर नए हैं तो इसे SUBSCRIBE कर लीजिए और क्लिक कर दे bell icon पर to get notifications of my latest uploads. So now let's begin with the topic.
Aims of education with reference to curriculum and pedagogy. हमारे जो एजुकेशन के एम्स हैं वो क्या है हम देखेंगे विद रेफरेंस टू करिकुलम। देखते हैं सबसे पहले विद रेफरेंस टू करिकुलम। देखिए करिकुलम क्या होता है, हम इसको सिर्फ सिलेबस नहीं कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि करिकुलम एक बहुत ही ब्रॉड टर्म है, सिलेबस इसका ही एक पार्ट है। करिकुलम वो सारी एक्टिविटीज़ होती हैं जो स्कूल में होती हैं, ठीक है, इंक्लूडिंग द सिलेबस और extra curricular activities, co curricular activities, ये सारा कुछ इंक्लूडेड होता है करिकुलम में। तो अब हम देखते हैं फिलोसफिकल एम्स। देखिए विद रेफरेंस टू करिकुलम जो है इसके फर्दर जो है एम्स होते हैं टू टाइप्स के होते हैं। First is philosophical aims, fine, philosophical aim and second is sociological aims. तो पहले हम जो फिलोसफिकल एम्स हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। First is aim of self realization. Philosophical aim का है ये सेल्फ रियलाइजेशन, मतलब खुद को समझना, आप में क्या खासियत है, किस चीज़ में बच्चों का इंटरेस्ट है, ठीक है, उनका इंटरेस्ट जिस फील्ड में भी हो उसको और मोटिवेट करना, ठीक है, और उनमें जो कमियां हैं वो भी उनको बतानी या फिर उनको पता चले ताकि वो उसको ओवरकम करके अपनी जो पॉजिटिवनेस है वो इंक्रीज कर पाएँ या फिर अपनी जो कैपेबिलिटी है बेटर परफॉर्म करने की वो इंक्रीज कर पाएँ। Then is the character formation. अब देखिए कैरेक्टर फॉर्मेशन में आती है कि आपका गुड कैरेक्टर हो ताकि जो भी पर्सन है, जो भी स्टूडेंट्स हैं वो आगे जाकर सोसाइटी का पार्ट अच्छे से बनने वाले हैं, गुड सिटीजन वो बनने वाले हैं, तो वो प्रॉपर कैपेबल हो सोसाइटी में एडजस्ट करने के लिए। Then is aim of better life. Naturally her person जो है अपनी लाइफ को अच्छे से जी सके कंप्लीटली, ठीक है, economically, socially, emotionally and overall जो है उसकी डेवलपमेंट हो पाएगी। ये देखिए हारमोनियस डेवलपमेंट और ये दोनों चीज़ें क्या है एक तरह से इंटररिलेटेड हैं। Then is social efficiency. कोई भी पर्सन है, देखिए सोसाइटी में रहता है तो उसको सोसाइटी की जो नॉर्म्स हैं, जो वैल्यूज़ हैं वो फॉलो करनी पड़ती हैं। अगर आप सोसाइटी से अलग होकर चलेंगे तो आपको सोसाइटी भी एक्सेप्ट नहीं करेगी, ठीक है। तो सोसाइटी के अपने एक रूल्स होते हैं, उसके कुछ नॉर्म्स होते हैं जिसमें फिट होकर ही हमको चलना पड़ता है। Then is to earn the complete living. जब पर्सन हर तरफ से एफिशिएंट होगा, ठीक है, सोशली भी, mentally, emotionally and financially also, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं कंप्लीट लिविंग। कंप्लीट लिविंग बोलेंगे उसको हम। अब फ्रेंड्स हम देख लेते हैं इसके जो सोशियोलॉजिकल एम्स हैं। सो देखिए, सोशियोलॉजिकल एम्स मीन्स जो चीज़ सोसाइटी में आपको रहने के लिए जो हेल्प करती है। सबसे पहले तो गुड सिटीज़न, अच्छा नागरिक बनना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सोसाइटी में रहना है तो हमें गुड सिटीज़न बन के रहना होगा। Then is the vocational aim. Vocation मतलब कि आप आगे चलकर क्या काम करेंगे, आपको फाइनेंशियल क्या एड मिलेगी, ठीक है, जिससे आप अपना गुजारा कर पाएँ। बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में आपको बताया है ये। वोकेशनल एम मीन्स आप कौन सी फील्ड चूज़ करेंगे, किस जॉब में जाएंगे या फिर कौन सा बिजनेस करेंगे, ठीक है। जो भी आप में ज़्यादा कैपेबिलिटी है उसको एनहांस करना, आपको इतना कैपेबल बनाना कि आप फ्यूचर में जाके अपना वोकेशनल एम जो है वो अचीव कर पाएँ। कोई ना कोई जॉब में अप्रोप्रिएट या फिर आपका बिजनेस हो, इतनी आप में कैपेबिलिटी हो कि आप उसको अच्छे से अचीव कर लें। Then is develop leadership qualities. अब ऐसे तो नहीं है कि हर टाइम आप किसी के अंडर रखकर रहकर ही काम करेंगे, हर समय ऑर्डर्स फॉलो करेंगे, ठीक है। तो स्कूल में ये चीज़ें सिखाई जाती हैं कि आप में लीडरशिप क्वालिटीज़ किस तरह से डेवलप होंगी। वो कैसे होगा कि आपको ग्रुप एक्टिविटीज़ दी जाती हैं, ठीक है, तो उसमें लीडर्स बनाए जाते हैं। तो लीडर्स क्या है, वेरी करते रहते हैं, हर टाइम ऐसे नहीं है कि एक ही बच्चे को लीडर बनाया, तो हर बच्चे को वो मौका मिलता है कि वो लीडरशिप क्वालिटीज़ का जो एक्सपीरियंस होता है उसको फेस करे, उसका बर्डन भी क्या होता है लीडरशिप क्वालिटीज़ का, ठीक है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, किस तरह से एक ग्रुप को मैनेज करना है, वो सारी चीज़ें उसमें सीख सकता है। Then next is be responsible member of the family. अब देखिए सोसाइटी में तो हम रिस्पॉन्सिबल बाद में बनेंगे, सबसे पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी अपनी खुद की फैमिली की तरफ बनती है। अगर हमारी फैमिली मेम्बर को किसी भी टाइम पे कोई हेल्प चाहिए हमसे, ठीक है, तो हमको उनकी हेल्प करनी चाहिए। जो भी फैमिली की नीड्स होती हैं, हमको बिना कहे फैमिली मेम्बर्स हम एक दूसरे को अच्छे से समझते हैं। तो वैसे अगर हम अपने फैमिली में, अ, अच्छी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी अदा कर रहे हैं तो नेचुरली सोसाइटी में भी हम वो चीज़ कर सकते हैं, ठीक है, तो हमको करनी भी चाहिए। Then improve economic efficiency of self and the nation. तो देखिए इकोनॉमिक एफिशिएंसी जो होती है वो वोकेशनल एम के साथ कुछ कुछ, अ, जो है इंटर रिलेटेड है, क्योंकि अगर आप अच्छी पोजीशन पे होंगे, अच्छी इनकम अर्न करेंगे तो आप टैक्स भी तो पे करेंगे ना गवर्नमेंट को, तो वो क्या है, इकोनॉमिक कंडीशन आपकी खुद की और नेशन की नेचुरली इंक्रीज करेगी। कौन सी फील्ड में आपको जाना है, ठीक है, हमारा इंटरेस्ट स्टार्टिंग से ही वो थोड़ा-थोड़ा डेवलप हो जाता है और जब हम थोड़ा, अ, ग्रेजुएशन में हो जाते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन में चले जाते हैं, तब हमें ये चीज़ें क्लियर आउट हो जाती हैं कि हम अपनी लाइफ में क्या करना चाहते हैं, क्या बनना चाहते हैं।
So now let's see aims of education with reference to pedagogy. ठीक है, देखिए पेडागॉजी, अ, के भी फर्दर दो होते हैं, अ, philosophical aim then sociological aim. तो सबसे पहले हम फिलोसफिकल एम जो है वो देख लेते हैं। First is the problem solving method. देखिए क्लास में ऐसे तो नहीं है कि सिर्फ, अ, टीचर्स बोलते रहते हैं और स्टूडेंट सुनते रहते हैं, ऐसे नहीं होता। प्रॉब्लम्स दी जाती हैं स्टूडेंट्स को। कोई भी जैसे मैथमेटिक्स की एग्जांपल लेते हैं, टीचर्स ने अपना जो थ्योरम है वो बता दी, उसके रिलेटेड एक एग्जांपल करा दी, तो उसके बाद वो स्टूडेंट्स को भी क्वेश्चंस देते हैं सॉल्व करने के लिए, तो वो हर बच्चा अपने तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करता है, यानी कि प्रॉब्लम सॉल्व करता है। ठीक है, then is the activity method. देखिए स्कूल में कोशिश की जाती है कि हर सब्जेक्ट के रिलेटेड, ठीक है, कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ कराई जाएं टाइम टू टाइम, ताकि बच्चों का जो इंटरेस्ट है वो भी बना रहे और एक्टिविटी में हर बच्चा इन्वॉल्व होता है, उसकी खुद की पार्टिसिपेशन होती है, इंटरेस्ट जनरेट होता है। ठीक है, then is the project method. Project method में क्या होता है, अ, कि आपको कोई भी प्रोजेक्ट दे दिया जाता है। प्रोजेक्ट में ये आपका ग्रुप प्रोजेक्ट भी हो सकता है या फिर इंडिविजुअल प्रोजेक्ट भी हो सकता है। तो देखिए बेसिकली हम ग्रुप की बात करेंगे क्योंकि ग्रुप में क्या होता है कि सभी पर्सन्स को अपनी अपनी, अ, जॉब दे दी जाती है कि प्रोजेक्ट में हर एक को अपनी अपनी ड्यूटी असाइन कर देते हैं कि आपने ये काम करना है, आपने ये, ये वाला काम करना है। ठीक है, तो ग्रुप में रहते हुए आप अपना काम किस तरह से करते हैं, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है दूसरे ग्रुप मेंबर की तरफ की। अगर आपने अपना काम अधूरा छोड़ दिया तो आपके ग्रुप का जो प्रोजेक्ट है वो या तो फर्स्ट नहीं आएगा या वो कंप्लीट नहीं होगा। ठीक है, तो हर पर्सन को अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपनी अपनी ड्यूटी, अपना काम टाइम पर प्रॉपर अच्छी तरह से कंप्लीट करना है। Then is learning by doing. अब आपको पता होगा लर्निंग के देखिए, अ, वेज होते हैं, learning by seeing, learning by audio, ठीक है, ऑडिटरी लर्निंग होती है, सुनकर सीखते हैं, देखकर सीखते हैं। एंड द मेन जो है वो होती है kinesthetic learning, that is learning by doing. जो आप खुद से करके सीखते हैं वो चीज़ आपको देखने से भी नहीं मिलेगी, आपको सुनने से भी नहीं मिलेगी। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं, अ, बताती हूँ, जैसे कोई भी सब, समझ लीजिए सब्जी बनानी है, ठीक है, तो आपको पता लग गया सब्जी को इस तरह से बनाना है, लेकिन जब आप उसको खुद से बनाने लगेंगे तब आपको पता लगेगा कि आपको क्या डिफ़िकल्टीज आ रही हैं। तो जब आप खुद से कोई चीज़ करते हैं तब आपको एक्चुअल में पता लगता है कि आप में क्या चीज़ की कमी रह रही है उस चीज़ में आपको सीखने के लिए। ठीक है, now the, uh, last one is the sociological aim. अब देखिए सोशलाइज्ड मेथड में क्या होता है, मैं एग्जांपल देकर आपको बताती हूँ। जैसे स्कूल्स में होते हैं, हाउसेज बनते हैं, ठीक है, तो उनकी अलग-अलग ड्यूटीज़ लगती हैं कि असेंबली कौन कंडक्ट करवाएगा, ठीक है, या फिर जो, अ, डेक्लेमेशन कॉन्टेस्ट होते हैं, या फिर जो बोर्ड पे, अ, सारी इंफॉर्मेशन लगानी होती है स्कूल की लेटेस्ट, ठीक है, वो सब चीज़ें किस तरह से मैनेज होंगी वो सोशलाइज्ड मेथड में आता है। बच्चों को अपनी अपनी ड्यूटीज़ बांट दी जाती हैं ताकि वो प्रॉब्लम उनकी जो है सॉल्व आउट हो, हो सके।
Then the discussion method, discussion मतलब चर्चा करना, ठीक है, किसी चीज़ पर बातचीत करके उसका हल निकालना, दैट इज़ डिस्कशन मेथड। तो इसके ये, अ, फॉर्म्स होते हैं। तो सबसे पहले है, अ, इसकी फॉर्म पैनल मेथड, जहाँ पर एक ही पोजीशन के पर्सन्स बैठकर किसी भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालते हैं, ठीक है, डिस्कशन, अ, डिस्कशन करके, बातचीत करके। Then is the seminar method, जहाँ पर एक पर्सन जो है डिस्कस करता है वही टॉपिक को, वही प्रॉब्लम को, इशू को दूसरे पर्सन्स के साथ जो सामने बैठकर उनकी बातों को सुन रहे हैं। Then is the symposium method. देखिए सिंपोजियम और कॉन्फ्रेंस ये एक जैसे होते हैं। सिंपोजियम मेथड में एक्सपर्टीज इन्वॉल्व होते हैं जो किसी भी बड़ी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालते हैं। Then is the workshop method. ये होती है फ्रेंड्स इन्हांस करने के लिए कैपेबिलिटीज़ को या फिर न्यू स्किल्स सिखाने के लिए। जैसे आपको पता होगा टीचिंग में भी ड्यूरिंग ट्रेनिंग, ठीक है, इन टीचिंग प्रैक्टिस के दौरान भी आपको वर्कशॉप अटेंड करनी होती है ताकि आप जो प्रेजेंटली, अ, सिनेरियो चल रहा है टीचिंग का या फिर आप जो भी मेथड यूज़ कर रहे हैं टीचिंग का वो आपका इन्हांस हो सके, अपडेट हो सके, क्योंकि टाइम के साथ साथ अपडेट रहना बहुत ज़रूरी है।
सो फ्रेंड्स, हमारा ये टॉपिक भी यहाँ पर होता है कंप्लीट और इसका जो पीडीएफ है वो मैं अपने Telegram चैनल पर आपके साथ शेयर कर दूंगी, तो आप मेरा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। See you in the next video, till then keep watching.